गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, Navya Online Study Channel में आज हम CLASS 8th का It So Happened book का सेकेंड चैप्टर पढ़ेंगे, CHILDREN AT WORK। बहुत बेहतरीन चैप्टर है बच्चों, आपको बहुत इस चैप्टर में मज़ा आने वाला है, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सा हम इससे पहले ज़रा डिस्कस कर लेते हैं कि आपने देखा होगा बच्चों की बहुत जगह शहरों में जो लोग, जो बच्चे रह रहे हैं उनको पता है कि बहुत सारे बच्चे रोड में भीख मांगते हुए दिख जाते हैं या कूड़ा करकट उठाते हुए दिख जाते हैं, ठीक है, या फिर कुछ, आ, बोरे उनके कंधे में होते हैं और प्लास्टिक और ऐसी चीज़ों को उठाते रहते हैं, या फिर बहुत सारे बच्चे आपको दुकानों में काम करते हुए दिख जाते हैं। तो बच्चों, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो पढ़ाई से वंचित हैं, घर से वंचित हैं, ठीक है। तो कैसे वो अपनी लाइफ को जीते हैं, ठीक है। तो ये एक जो पार्ट है, जो चैप्टर है, ये इसी पे आधारित है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। आज आपको बहुत नई नई इन्फॉर्मेशन और नॉलेज मिलने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिफोर you read, ठीक है, पढ़ने से पहले कह रहा है कि थोड़ा इसे पढ़ लीजिए। देयर आर मेनी रीजन, बहुत सारे ऐसे रीजन हैं, कारण हैं। Why children have to work, क्यों बच्चों को काम करना पड़ता है। सम हेल्प देयर फैमिली, कुछ अपनी फैमिली की मदद करने के लिए करते हैं। मेक लाइवलीहुड, उनका जीवन यापन के लिए। अदर्स, और कुछ जो दूसरे बच्चे होते हैं, हु रन अवे, जो भाग जाते हैं, रन अवे मीन्स भाग जाना, फ्रॉम अनहैप्पी होम, एक दुखी घर से, जिस घर में प्रॉब्लम्स रहती हैं, तो कुछ बच्चे ऐसे में भाग जाते हैं। नीड टू सपोर्ट देमसेल्फ, और नीड आवश्यकता होती है उनको सपोर्ट देमसेल्फ, ठीक है, किसकी सब, किसके लिए, अपने लिए जो है सपोर्ट की आवश्यकता होती है। Children who have to work, children जो काम करते हैं, can not go to school, वो स्कूल नहीं जा सकते हैं। And play like other children of their age, ठीक है, और प्ले, ठीक है, ना तो वो स्कूल जा पाते हैं और ना ही खेल पाते हैं जैसे कि उनके, उनकी एज वाले दूसरे बच्चे कर सकते हैं या करते हैं, ठीक है। चलिए, आप अपने को सौभाग्यशाली समझिए कि आप पढ़ रहे हो, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बेचारे कभी स्कूल नहीं जा पाते। तो फर्स्ट है Velu, Velu an 11 year old, ठीक है। वेलू जो है एक बच्चे का नाम है, वो 11 ईयर ओल्ड है, 11 साल का एक लड़का है। रन अवे फ्रॉम होम, अब घर से क्या हो जाता है, भाग जाता है। He wandered, he wandered around for hour before getting on a train to Chennai without a ticket. और वो वंडर्ड मीन्स होता है, वंडर्स मीन्स होता है इधर उधर भटकना, ठीक है। तो ही वंडर्स, वो भटकता रहता है अराउंड फॉर आवर, कई घंटे, ठीक है, before getting to train to Chennai without a ticket, ठीक है। बिफोर गेटिंग ट्रेन, ट्रेन Before getting on train, train पर पहुंचने से पहले टू चेन्नई, ठीक है, ट्रेन टू चेन्नई, जो चेन्नई जिस ट्रेन को जाना होता है विदाउट टिकट, तो ठीक है, बिना टिकट के वह चेन्नई पहुंचने से पहले कई घंटे जो है इधर उधर भटकता रहता है। टायर्ड एंड हंगरी, और क्या है, टायर्ड थका हुआ है और हंगरी भूखा है। He does not know, वह नहीं जानता, वेयर टू गो, कहाँ जाना है। When a stranger, when जब अ स्ट्रेंजर एक अजनबी, एट the station, station पर, शाउट चिल्लाता है, अ वर्ड ऑफ welcome, किस क्या करता है, वर्ड ऑफ welcome, स्वागत के जो है उसके शब्द होते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं लेसन को। ये तो एक समरी थोड़ा दी थी उसने। When at Kanyakumari express, Kanyakumari express एक ट्रेन का नाम है। तो when the Kanyakumari express pulled in at Chennai central, जब वो ये कहाँ पहुँचती है, चेन्नई सेंट्रल में पहुँचती है। इट टुक वेलू, ठीक है, Velu some time to get off. It took, इसे लगता है, यानी वे, वेलू को थोड़ा टाइम लगता है उससे गेट ऑफ यानी नीचे उतरने में, ठीक है। When he finally stood, when जब ही वह फाइनली अंत में स्टूड खड़ा हो जाता है ऑन the platform, और जब वह उसके बाद क्या हो जाता है, प्लेटफॉर्म पर खड़ा हो जाता है। His leg felt वुबली, उसके पाँव जो है वो फेल्ट विबली मीन्स उससे लड़खड़ाहट, लड़खड़ाहट, ठीक है, लड़खड़ाते हैं उसके पाँव। As he was still on moving train, as जैसे कि इफ ही वॉज कि वो अभी तक था, स्टिल अभी तक था, ऑन मूविंग ट्रेन चलती हुई ट्रेन में, उसे अभी तक ऐसे उसके पाँव लड़खड़ा रहे थे जैसे वह अभी भी चलती हुई ट्रेन में होगा, ठीक है। ओए आउट ऑफ द वे, एक आवाज आई, ओए आउट ऑफ द वे, रास्ते से हटो। A porter, porter means कुल्ली, went by with a loaded trolley, went by, ठीक है, वो क्या कर रहा था, जा रहा था एक लोडेड ट्रॉली लेके। लोडेड ट्रॉली मीन्स उसके हाथ में क्या था, एक ट्रॉली थी जिसमें सामान भरा था। वेलू जंप असाइड, वेलू जो है एक साइड जंप करके एक साइड हो गया। ही सेट ऑन बेंच, वह बैठ गया बेंच पे, ऑन द प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म के बेंच पे वो बैठ गया। Putting his small bundle down, और उसने पुटिंग रखा हिज अपना स्मॉल छोटा सा बंडल, जो उसके हाथ में एक छोटा सा बंडल था उसने उसको भी नीचे रख दिया। In all his eleven year, in all his eleven years he had never seen so many people. ग्यारह साल में ही हैड नेवर सीन, उसने कभी नहीं देखे थे, सो मैनी पीपल, इतने लोग, एक्सेप्ट अलावा, किसके अलावा, वंस अ ईयर, साल में एक बार, at the fair in his village, उसके गांव में जो एक बार साल में एक बार जो मेला लगता था उसमें जो लोग आते थे उसके अलावा उसने अपनी लाइफ में 11 साल में कहीं पर भी इतने लोग एक साथ नहीं देखे थे। पीपल वॉक्ड बाय बम्पिंग, ठीक है, पीपल जो वॉक्ड जा रहे थे, बम्पिंग, ठीक है, वो टकरा रहे थे, ठीक है, बम्पिंग मीन्स होता है, बम्प मीन्स होता है टकराना, तो टकरा रहे थे इनटू हिम उस पर, विद their suitcase, ठीक है, किससे, उनके सूटकेस, जो हाथ में सूटकेस होता है ना, उससे जो है वो टकरा रहे थे। अ वॉइस अनाउंस्ड, एक आवाज अनाउंस्ड हुई, एक आवाज सुनी उसने, something on a loud speaker, और किस पर सुनी, लाउड स्पीकर पे सुनी। आप देखते हो कि जब आप बहुत सारे बच्चे गए होंगे प्लेटफॉर्म पे जो है वो क्या है अनाउंसमेंट होता रहता है कि ये ट्रेन इतने बजे आएगी, ये ट्रेन इतने बजे आएगी, तो इस तरीके का अनाउंसमेंट उसने लाउड स्पीकर पे सुना। नियर हिम, नज़दीक ही उसके, अ ग्रुप ऑफ पीपल, एक लोगों का ग्रुप, समूह, सेट बैठा था, ऑन पर, किस पर बैठा था, दियर लगेज, मतलब अपने लगेज पर बैठा हुआ था। लुकिंग, लगेज मीन्स होता है सामान, ठीक है। लुकिंग एट अ टीवी, और क्या देख रहा था, टीवी देख रहा था। हैंगिंग फ्रॉम the roof, जो कि हैंगिंग लटका हुआ था रूफ पे, वो टीवी देख रहे थे जो कि रूफ पे लटका हुआ था। और आपको पता है उस टीवी पे कोई मूवी नहीं, बल्कि टीवी पे वही अनाउंसमेंट से रिलेटेड कि कौन सी ट्रेन कब आएगी, वही चीज़ें चलती रहती हैं। The noise was terrible, और जो आवाज़ थी वो काफ़ी टेरिबल मीन्स होता है भयानक, ठीक है, टेरिबल। आप सुनते हो उसमें आवाज़ ऐसी आती है बिल्कुल समझ में भी नहीं आता है, बड़े मोटी जैसी अजीब जैसी, तो ऐसी आवाज़ उसमें से आ रही थी। Velu, Velu put his head down on his knee, Velu ने क्या किया, अपना सर डाउन ऑन his नी, अपने नीज घुटनों में रखा। फीलिंग मिसरेबल, और फीलिंग मिसरेबल दयनीय, और बहुत ही दयनीय, मतलब एक बेचारा जैसा होता है, ऐसा ही अनुभव कर रहा था, ठीक है। एंड एग्जॉस्टेड, ठीक है, और थका मादा, थका मादा दयनीय हालत जो है वो अपनी अपनी फील अनुभव कर रहा था। He had run away from his village, वह भाग गया था अपने गांव से टू डे एगो, दो दिन पहले, वो दो दिन पहले ही अपने गांव से भागा था। For two days he had eaten nothing, और दो दिन में उसने कुछ भी नहीं खाया। देखिए कैसी हालत है उस बच्चे की, दो दिन से उसने कुछ नहीं खाया। बट लेकिन सम पीनट, लेकिन उसने थोड़ा सा पीनट खाए थे, ठीक है, क्या होता है पीनट आप जानते हो, मूंगफली। And a piece of jaggery, ठीक है, जैगरी क्या होता है, गुड़, और उसने अ पीस, एक टुकड़ा किसका खाया था, गुड़ का। इन his bundle, उसके बंडल में, जो उसके हाथ पे था बंडल, ही कैरीड, वह ले जा रहा था, क्या ले जा रहा था, एक शर्ट ले जा रहा था, एक टाउल ले जा रहा था और एक कॉम्ब ले जा रहा था, कॉम्ब मीन्स कंघा, ठीक, इतना ही उसके बंडल में चीजें थी। He had worked for most of the first day, To Kannur and then got on the train to Chennai. He had walked, वह पहले चला, मोस्ट ऑफ बहुत ज़्यादा, फर्स्ट डे, वो पहले फर्स्ट डे चला, कहाँ तक चला, कन्नूर तक चला, और then got on the train, तब उसने वहाँ से ट्रेन पकड़ी चेन्नई के लिए, ठीक है। वेलू हैड नो मनी, उसके पास कोई पैसा नहीं था, फॉर अ टिकट, टिकट के लिए उसके पास पैसा नहीं था, बट लकीली, लेकिन सौभाग्य से, उसके भाग्य से, the ticket collector did not come. Ticket collector जो आते हैं ना ट्रेन में टिकट चेक करने के लिए, तो वो उस दिन नहीं आया। To the unreserved compartment, unreserved compartment में, अनरिजर्व मतलब जो आरक्षित नहीं होता है, जिसमें कोई भी जाके बैठ सकता है, ठीक है, कोई भी जाके मीन्स टिकट लेके, लेकिन उसमें सीटें रिजर्व नहीं होती हैं, कोई भी कहीं पर भी बैठ सकता है। तो ऐसे डिब्बे में, अनारक्षित डिब्बे में, अनरिजर्व कंपार्टमेंट में जो है उस दिन उसके सौभाग्य से जो है कोई टिकट चेक करने वाला नहीं आया। He had tried, उसने ट्राइड किया, उसने प्रयास किया, टू स्लीप, सोने का, ऑन the floor. Floor मतलब आप देखते हो ट्रेन के सीट में तो लोग बैठे ही होते हैं, नीचे फ्लोर में भी बैठे होते हैं, तो वहीं उसके बाद टिकट तो थी नहीं, तो फ्लोर में वो बैठा हुआ था, नियर the door, बिल्कुल दरवाजे के नज़दीक। अ ग्रुप ऑफ मैन, वहाँ पे क्या है, ट्राई टू स्लीप, वो सोने की कोशिश कर रहा था फ्लोर में, जो कि दरवाजे के बिल्कुल नज़दीक में था। अ ग्रुप ऑफ मैन, एक लोगों का ग्रुप मतलब समूह वहाँ पर बैठा था, नेक्स्ट टू हिम, उसके बिल्कुल बगल में। हैड प्लेड, वो खेल रहे थे कार्ड, कार्ड खेल रहे थे, एंड शाउटेड ऑल नाइट, और पूरी रात जो है वो चिल्ला रहे थे। तो इसका मतलब क्या है कि वेलू को रात भर भी नींद नहीं आई। ए, अब एक आवाज़ आई, ए what new to town ए, क्या इस नगर में, टाउन मीन्स इस नगर में आप नए हो, ठीक है। Called out a rough voice, एक रफ, ठीक है, रफ वॉइस आई, रफ मतलब जो कानों को अच्छी नहीं लगती, इस तरह की एक आवाज़ पीछे से आई। Velu open his eyes, Velu ने अब अपनी आँखें खोली। There were a lot of people standing around, वहाँ there were a lot of people, वहाँ बहुत सारे लोग स्टैंडिंग अराउंड, उसके चारों तरफ खड़े थे। But nobody was looking at him, लेकिन कोई भी उसे देख नहीं रहा था, ठीक है, बट नोबडी, कोई भी उसे नहीं देख रहा था, ठीक है। हियर, फिर आई हेयर ए, फिर आई आवाज हियर ए, अरे यहाँ, मतलब उसने कहा कि इधर देखिए। ही टर्न अराउंड, वह मुड़ा पीछे, टर्न अराउंड उसने देखा, मुड़ा। बिहाइंड हिम, उसके पीछे, वाज अ गर्ल, एक लड़की थी, अराउंड his own age, लगभग लगभग उसकी अपनी एज की, ओन अपनी एज उम्र की, वियरिंग अ लॉन्ग बनियान, और उसने क्या पहना हुआ था, एक लंबी जैसी बनियान पहनी थी, ठीक है। That came down to her knee, जो जो है came down to her knee, जो उसके कहाँ तक वो स्वेटर वहाँ उसकी कहाँ तक आ रही थी, वो वो स्वेटर देखो, ये देखिए, ये ये लड़की है, ठीक है, लड़की देखिए आपने लेफ्ट में, तो उसने एक स्वेट बनियान पहनी है जो उसकी नी तक आई है, ठीक है। तो वहीं उसको आवाज़ देती है, वेलू यहाँ पर बैठा है और उसका जो मैंने बंडल बताया था वो बगल में आपको दिख रहा है येलो कलर का, ठीक है। परेशान है बेचारा, खाया नहीं है कुछ नहीं, तो ये इसकी कंडीशन है, ये जो चित्र में दिखा रखा है, ठीक है। तो आप फील कर सकते हैं। तो कहाँ पे थे हम? हाँ, he turn around, behind him was a girl. मैंने पढ़ लिया कि उसके पीछे एक लड़की थी, अराउंड his own age, उसकी उम्र की थी, वेयरिंग अ लॉन्ग बनियान, जिसने एक लंबी बनियान पहनी थी, that came down to her knee, जो उसके नीचे घुटनों तक आई थी। हर हेयर वॉज स्टिप, उसके जो बाल थे वो क्या थे? स्टिप मीन्स होता है सख्त, कड़े जैसे, ठीक है। वो क्यों होते हैं ऐसे? क्योंकि नहाना धोना नहीं होता है, कॉम्ब नहीं होता है बालों पे, तो इससे बाल जो है ऑटोमेटिकली क्या हो जाते हैं, रूखे और कड़े सख्त जैसे हो जाते हैं। तो ऐसे उसके बाल थे। एंड ब्राउनिश और ब्राउन कलर के थे। And she had a huge sack on one shoulder, और उसके पास क्या था, ह्यूज बड़ा सैक, सैक मीन्स होता है बोरा, ऑन वन शोल्डर, और उसके कंधे पे क्या था, एक बड़ा सा बोरा था। शी वॉज पिकिंग अप, वह उठा रही थी डर्ट, डर्टी प्लास्टिक, गंदे प्लास्टिक कप उठा रही थी, फ्रॉम the floor, floor वही नीचे फ्लोर से, जमीन से। एंड स्टफिंग, ठीक है, स्टफ मीन्स क्या होता है, भरना, उनको, उनको भर रही थी, किसमें भर रही थी, डैम, उनमें, ठीक है, उनको जो है स्टफिंग डैम, उनको भर रही थी, ठीक है। चलिए नीचे आते हैं, stuffing them into her sack, किसमें भर रही थी, अपने सैक में भर रही थी, अपने बोरे में भर रही थी। Why is she calling me, वह मुझे क्यों बुला रही है, थॉट वेलू, वेलू ऐसा सोच, सोचने लगा। And why is a girl wearing a banian, और इस लड़की ने ये बनियान क्यों पहनी है, अब ऐसा वेलू सोच रहा है। No need to stare stupidly, अब वो लड़की कह रही है व्हाट्स कि नो नीड, कोई आवश्यकता नहीं है मुझे इस तरीके से मूर्खतापूर्ण तरीके से घूरने की, ठीक है। What is your name, तुम्हारा नाम क्या है। वेलू मटर्ड, मटर्ड मीन्स थोड़ा बड़बड़ाना, वेलू बड़बड़ाया, लुकिंग अवे, ठीक है, उसने देखा, ठीक है, लुकिंग अवे, उसने दूर देखा। So mister Velu, so mister Velu said the girl, girl ने कहा, लुकिंग एट हिज बंडल, ठीक है, जब उसने बड़बड़ा के जवाब दिया वेलू और वो लुकिंग अवे दूसरी तरफ देखने लग गया, तो उस लड़की ने कहा, mister Velu said the girl, लड़की ने कहा, लुक एट हिज बंडल, उसके बंडल को उसने देखा, रन अवे फ्रॉम होम, अच्छा क्वेश्चन मार्क है ना पीछे, रन अवे फ्रॉम होम, अच्छा घर से भागे हो। Velu did not answer, Velu ने कोई आंसर नहीं दिया। He did not want to tell some strange girl what he had done, he did not want to tell, उसने वो कुछ भी नहीं बताना चाह रहा था, सम स्ट्रेंज, कुछ भी ऐसा स्ट्रेंज गर्ल, उस अजनबी लड़की को, what he had done, ठीक है, जो भी उसने किया था, जो भी वो घर से भाग के आया था, वो कुछ भी उस लड़की को नहीं बताना चाह रहा था।
He had run away, ठीक है, ही हैड रन अवे, वह भाग गया, भागा। Because he could not stand his father, because वह could not stand his father beating him for one more day. वह बिल्कुल भी नहीं चाहता था ऐसा कि उसके पापा बीटिंग मार, मार, मारे उसे वन मोर डे, एक भी दिन उसे और मार सकें, तो इसलिए वह एक वहाँ पे बिल्कुल भी नहीं रुक सका और इसलिए वहाँ से वो भाग के आ गया। तो ये वो बताना नहीं चाह रहा था। His father would snatch, उसके पापा स्नैच मीन्स छीन लेते थे, स्नैच अवे उससे छीन लेते थे, ऑल द मनी सारा पैसा, Velu and his sister earn, जो कि वेलू और उसकी बहन कमाते थे, and spend it on drink, और वो इसको किस पर खर्च कर देते थे उसके पापा, ड्रिंक पर खर्च करते थे, ठीक है। ज़्यादातर बच्चे जानते हैं कि ड्रिंक क्या होता है, ठीक है, तो उस ड्रिंक पर वो पैसा क्या कर देते थे, खर्च कर देते थे। Don't think I don't know, don't think मत सोचो, I don't know मैं नहीं जानती, ठीक है। This place is full of children like you, यह जो जगह है ये full of children like you, तुम्हारे जैसे बच्चों से भरा हुआ है। So what are you going to do here, तो व्हाट क्या, are you going to do here, तुम यहाँ क्या करने जा रहे हो अब। बिकम रिच, पैस धनी बनने के लिए, ठीक है, रिच बनने के लिए आप यहाँ क्या करना चाह रहे हो, अब क्या करने जा रहे हो, ठीक है। सी सेट डाउन, वह बैठ गई, ठीक है, she sat down next of him, वह उसके बिल्कुल नज़दीक बैठ गई। वेलू शिफ्टेड, वेलू थोड़ा शिफ्ट हो गया, शिफ्ट मतलब थोड़ा खिसकना, ठीक है, away slight, slightly, slightly means थोड़ा सा, थोड़ा सा खिसक गया, खिसक गया, क्यों खिसक गया, क्योंकि वो बैठ गई थी उसके बगल में। ही फेल्ट हंगर, वह बहुत हंगरी था, felt, he felt hunger pinching him, ठीक है, वह अनुभव कर रहा था कि भूख उसको पिंच कर रही थी। एंड प्रेस्ड his stomach, और वह and press his stomach with a grimace, और वो अपने पेट को जो है प्रेस कर रहा था, किससे, ग्रिमेस मतलब अजीब सा मुंह बना के, ठीक है, तो अजीब सा उसने ऐसा मुंह बनाया कि वो लड़की समझ गई। उसने बोला हंगरी, अच्छा भूखे हो, आज तक अगर लड़की ने बोला, क्योंकि उसने बेचारी ने दो दिन से खाना नहीं खाया था। You won't get food by sitting here glumly, ठीक है, you won't get, तुम, तुम्हें नहीं मिलेगा फूड भोजन, बाय सिटिंग here, यहाँ बैठ के, ग्लमली, ठीक है, ठीक, ग्लमली क्या होता है, उदास होकर, उदास होकर बैठ के यहाँ खाना नहीं मिलने वाला है। मेकिंग फेस, ठीक है, और इस तरीके का फेस बना के, I can find some if you want, मैं कुछ ला सकती हूँ, कुछ ढूंढ सकती हूँ तुम्हारे लिए, if you want, यदि तुम चाहो।
ठीक हो गया? आ रहा है बच्चों समझ में? अगर समझ में आ रहा है तो अपने दोस्तों को ज़रूर बताओ, ठीक है। और मैं बार बार यही बात बोलता हूँ कि लाइक्स कम आ रहे हैं और जितना आप, मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो थोड़ा मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना तो आप ही का काम है। अब मैं इतना कर रहा हूँ तो इतना आपको करना पड़ेगा, जिससे मुझे भी खुशी होगी कि चलिए बहुत सारे बच्चे इसका फ़ायदा उठा रहे हैं और मैं और बेहतर तरीके से आपको पढ़ा सकूँ, ठीक है जी। चलिए, सी पिक्ड अप, उसने पिक्ड अप क्या किया, पिक्ड अप हर सैक, उसने अपना पिक्ड उठाया, सैक बोरा, and steered sorry and started to walk away, और उसके बाद क्या हो गया, वो जो है वहाँ से उसने चलना स्टार्ट कर दिया, वो वहाँ से चली गई। Velu stayed on the bench, अब कौन रह गया वहाँ पे बेंच में, Velu. What should he do, अब वो उसे क्या करना चाहिए, अब वो सोच रहा है कि उसे क्या करना चाहिए। Should he follow this girl, क्या उसे इस लड़की को फॉलो करना चाहिए, उसके पीछे जाना चाहिए। Where was she going, where कहाँ, वॉज थी, she going to take him, वह उसे कहाँ ले जाना चाह रही थी। शी वॉज डिसअपेयरिंग, वह she was वह थी, डिसअपेयरिंग वह गायब हो रही थी, इनटू the crowd भीड़ में, क्राउड मीन्स भीड़, वह भीड़ में जो है गायब हो रही थी। So he had to make up his mind quickly, so इसलिए he had to make up, उसे जल्दी मेकअप करना था, यानी जल्दी अपने माइंड को जो है क्विकली, बहुत जल्दी जो है मेकअप करना था या तैयार करना था कि उसको उसके पीछे जाना है या नहीं जाना है, ठीक है। ऑल राइट, ठीक है, ही डिसाइडेड, उसने निर्णय लिया। एनीवे कोई बात नहीं, I have anyway I have no idea, मुझे कोई आइडिया नहीं है, वेयर टू गो, कि कहाँ जाना है। ही जंप अप, वह जल्दी कूदा, एंड रन आफ्टर हर, और उसके पीछे क्या गया, भागने लग गया। She was not even looking back, she was not even looking back, वह एक बार भी पीछे नहीं देखा उसने। To see here he was, यह देखने के लिए कि वेयर he was, कि वेलू अब कहाँ था, वो उसके पीछे आ रहा था नहीं आ रहा था, ये देखने के लिए एक बार भी उसने क्या किया, पीछे नहीं देखा, ठीक है, उसने पीछे नहीं देखा। तो बच्चों वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो तो इसके लिए हम इसे, इस पार्ट को यहीं पर ख़त्म करते हैं। और हम एक काम करेंगे, इस बार मैं ये सोच रहा हूँ कि पूरा चैप्टर पहले क्लियर कर लेंगे पार्ट टू पार्ट, उसके बाद जो कॉम्प्रिहेंशन चेक है इसको आप कोशिश पहले ये करो कि जैसे मैंने पूरा लेसन पढ़ा दिया, आप दो तीन चार बार जितनी बार भी हो सकता है लेसन को पढ़िए, ठीक है। और उसके बाद मेरे को ये विश्वास है कि आप इन क्वेश्चनों के आंसर आप स्वयं दे देंगे, ठीक है। इन क्वेश्चनों के आंसर आप क्या कर देंगे, स्वयं दे देंगे, ठीक है। और अगर फिर भी नहीं हो पाया तो हम लास्ट में जब हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा ये लेसन, तो हम फिर इनको जो है इन क्वेश्चनों के आंसर जो है एक बार कंप्लीट एक्सरसाइज में इसे जो है इसका सॉल्यूशन आपको मैं करूँगा, सॉल्यूशन मैं इसका बना के या बताऊँगा, आप उसको नोट डाउन कर लेना। चलिए तब तक के लिए thank.